Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में हम समझेंगे कॉन्सेप्ट ऑफ Irrational Numbers। तो Irrational Numbers क्या होते हैं? Irrational Numbers वो नंबर्स होते हैं जो रेशनल नहीं होते। मतलब इसके केवल हम लिटरल मीनिंग निकालें, मतलब इसके वर्ड का मीनिंग निकालें तो इसका मतलब यही होता है इरेशनल। यहाँ पर लगा हुआ है इर, इर मतलब कि निगेटिव, माने कि अपोजिट ऑफ रेशनल, माने जो रेशनल नहीं होगा उसे बोलेंगे इरेशनल। तो खैर इस डेफिनेशन से हम इसके बारे में अच्छे से नहीं जान पाएंगे, है ना। लेकिन हम यदि ये सोचें कि रेशनल नंबर्स होते हैं पी बाई क्यू के फॉर्म में, मतलब रेशनल नंबर्स को रिप्रेजेंट किया जा सकता है पी बाई क्यू के फॉर्म में, तो Irrational Numbers वो नंबर्स होते हैं जिनको हम पी बाई क्यू के फॉर्म में रिप्रेजेंट नहीं कर सकते, मतलब उसके अपोजिट। लेकिन ये भी डेफिनेशन जो है उतना क्लैरिटी नहीं दे पाता, तो थोड़ा सा और डीप जाएंगे और समझेंगे। तो हम ये पढ़े हुए हैं कि रेशनल नंबर्स, ये पढ़े हुए हैं कि रेशनल नंबर्स दो तरीके से रिप्रेजेंट हो सकता है डेसिमल के फॉर्म में। रेशनल नंबर्स और बिल्कुल ही दो तरीके से होता ही है, ठीक है। पहला जो होता है वो होता है Terminating decimals, मतलब कि जब इसे डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे तो टर्मिनेट हो जाएगा, मतलब एक fix number of digits decimal के बाद आएंगे तो बोलेंगे Terminating होते हैं, ठीक है। तो पहला तो ये चीज़ होता है। दूसरा जो, जो होता है डेसिमल फॉर्म रेशनल नंबर्स का, वो होता है Non-terminating। Non-terminating ऐसा हो सकता है कि टर्मिनेट ना हो, यदि Non-terminating होगा तो repeating होगा, मतलब कि certain block of digits will repeat. Okay, तो ये दो चीज़ें होनी ही चाहिए, तभी बोलेंगे कि वह रेशनल नंबर है। तो टर्मिनेट हो जाने का मतलब क्या हुआ, जैसे कि 2.15, यहाँ पे क्या हुआ, डेसिमल के बाद केवल दो डिजिट्स, दो डिजिट्स आ रहे हैं, 1 और 5, तो ये टर्मिनेट हो चुका है 5 के बाद। ओके, जैसे कि 1.67, जैसे कि 1.3, ऐसे करके आप infinite numbers, number of examples दे सकते हैं बिल्कुल। तो इन्हें बोलते हैं Terminating decimals, और ये सारे के सारे क्या हैं, रेशनल नंबर्स ही हैं। और एक होता है Non-terminating repeating, मीन्स ऐसे रेशनल नंबर्स जो ना टर्मिनेट होते हैं, टर्मिनेट नहीं होते लेकिन रिपीट करते हैं। जैसे कि हम लिख सकते हैं 2.1111, इनफाइनाइट टाइम्स रिपीट हो रहा है, तो इसी बात को हम लिखते हैं 2.1 बार। वैसे ही 1.333 रिपीट होगा बार बार, डॉट डॉट डॉट, तो इसी को लिखते हैं हम लोग 1.3 ऊपर लगा देते हैं बार।
तो इनको तो बोलते हैं Non-terminating repeating. लेकिन क्या ऐसा भी हो सकता है, आपको यहाँ पर समझ में आ रहा होगा कि कुछ ऐसे भी decimal numbers होते हैं जो Non-terminating और non-repeating होंगे, मतलब जो टर्मिनेट नहीं होंगे लेकिन रिपीट भी नहीं करेंगे, मतलब कि certain block of digits repeat नहीं करेंगे, उसमें उसमें हैफाजर्ड वे में या फिर एक प्रोग्रेसिव पैटर्न में बढ़ता जाएगा। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, मतलब कि थर्ड प्रकार के भी decimal numbers होते हैं और उन्हें बोलते हैं हम लोग non terminating, non terminating, non terminating and non repeating, non terminating and non recurring बोल सकते हैं या फिर repeating बोल सकते हैं, non-repeating या फिर recurring. ओके, तो non terminating and non repeating, तो ऐसे नंबर्स कैसे होंगे, तो थोड़ा सा हम इसको विजुलाइज करते हैं। जैसे कि आप ध्यान दीजिए, जैसे मैं यहाँ पर लिखता हूँ वन पॉइंट ज़ीरो वन, फिर यहाँ पर लिखता हूँ जीरो जीरो वन, फिर zero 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 one, again zero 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 one, dot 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 dot. तो यहाँ पर क्या हो रहा है, क्या ये ऐसा आपको लग रहा है कि यहाँ पर कोई भी डिजिट रिपीट कर रही है या फिर सर्टेन ब्लॉक ऑफ डिजिट्स क्या रिपीट कर रहा है? नहीं कर रहा है बिल्कुल ही, क्योंकि यहाँ पर देखिए जीरो एक बार आया है, फिर वन आया, उसके बाद से दो जीरो आ गए हैं, फिर वन आया है, फिर देखिए यहाँ पर थ्री जीरो आ गए हैं, फिर वन आया है, फिर फोर जीरो आ गए हैं, ऐसे करके मतलब जीरोज का जो नंबर है वो बढ़ता जा रहा है। तो इसको बोलते हैं प्रोग्रेसिव पैटर्न, मतलब कि सर्टेन नंबर, सर्टेन जो डिजिट है वो क्या होगा, बार बार बढ़ता जाएगा। तो ये बिल्कुल ही मतलब repeating तो नहीं है बिल्कुल, है कि नहीं। तो ऐसे नंबर को बोलते हैं, ऐसे decimal number को बोलते हैं नॉन रेशनल, मीन्स इरेशनल, मतलब कि ये रेशनल नहीं है। रेशनल होने के लिए क्या होना चाहिए था, Non-terminating यदि है तो repeating होना चाहिए था, लेकिन नहीं है repeating. तो कुछ ऐसे और भी एग्जाम्पल्स हम दे सकते हैं, अपने मन से आप बना सकते हैं, चाहे जितना मन करे उतना। जैसे कि जीरो पॉइंट ले लीजिए और यहाँ पर टू ले लीजिए, फिर वन लिखिए, फिर टू लिखिए, फिर वन लिखिए, फिर वन लिखिए, फिर टू वन वन वन, फिर two one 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 one, फिर टू, मतलब कि ऐसे इंक्रीजिंग आर्डर में बना दीजिए बिल्कुल। तो ये भी क्या है, irrational number है। यदि आप और भी एग्जाम्पल देना चाहें तो eight six zero, again eight six eight six zero, again eight six eight six zero, eight six eight six eight six zero, dot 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 dot. इसमें क्या हो रहा है, देखिए इसमें एट सिक्स एक बार आया था, यहाँ पर एट सिक्स एट सिक्स दो बार आ गया, फिर एट सिक्स एट सिक्स दो, दो बार यहाँ भी आया है, फिर यहाँ पर देखिए एक दो तीन, तीन बार आ गया। मतलब कि रिपीट नहीं करना चाहिए, बस आपको देखना है ना कि रिपीट ना करे। तो ऐसे नंबर्स को, ऐसे decimal numbers को बोलते हैं non terminating and non repeating.
अच्छा, तो एक बात समझना है यहाँ पर, ठीक है, ऐसे नंबर्स को बोलते हैं non terminating and non repeating. क्या ऐसे भी नंबर्स होंगे जो ना ही टर्मिनेट करेंगे और ना ही रिपीट करेंगे? और इसमें जो है हमने पहला देखा एग्जाम्पल जिसमें कि यहाँ पर प्रोग्रेसिव पैटर्न था, कुछ फिक्स जो डिजिट है वो बार बार जो है बढ़ रहा है, इंक्रीज कर रहा है। तो क्या ऐसा भी हो सकता है कि जो रिपीट मतलब कि इंक्रीज ना करे बल्कि हैफाजार्ड वे में कोई दूसरा डिजिट आता रहे? तो बिल्कुल ऐसा भी हो सकता है। जैसे कि हम जब अंडर रूट का निकालते हैं, अंडर रूट टू निकालते हैं, तो एक्चुअली ये बिल्कुल ही ऐसे नहीं आता, इस तरह से पैटर्न नहीं बनता। इसमें तो एक पैटर्न दिख रहा है ना, बिल्कुल जैसे रूट टू में पैटर्न नहीं बनता। जैसे कि या फिर ऐसे बहुत सारे नंबर्स हो सकते हैं, इन्फिनाइटली मेनी नंबर्स होते हैं, lots of lots of numbers हैं जिनमें पैटर्न ऐसा नहीं बनता। ये हम लोग अपने समझने के लिए हम लोग ऐसा एग्जाम्पल दे देते हैं। जैसे कि रूट टू का यदि हम वैल्यू निकालें जो कि यहाँ पर है one point four one four, one point four one four, फिर two one three five, two one three five dot dot dot. देखिए यहाँ पर कहीं भी रिपीटेशन नहीं है और फाइव के बाद भी आने वाले जो डिजिट्स होंगे वो कुछ अलग अलग होंगे। जैसे कि मैं यहाँ पर कुछ अपने मन से कुछ बताऊँ आपको तो one point four one four two one three five nine eight seven six five eight one two three one two four five five zero three one two four, मतलब कि कुछ भी आप लगा दीजिए हजार्ड वे में तो ऐसे नंबर्स मिलेंगे आपको रूट टू के इसमें। या फिर पाई के जो वैल्यू होता है, पाई का जो वैल्यू होता है वो भी ऐसे ही होता है। जैसे कि वन इसका होता है three point one four five nine six eight whatever, मतलब कुछ ऐसे ऐसे करके नंबर्स डिजिट्स होते हैं। मैं एग्जैक्ट नहीं पता यहाँ पर, एग्जैक्ट यहाँ तक मुझे पता है बस फाइव तक, one point three point one four five nine six eight कुछ होता है ऐसा, ठीक है। तो कहने का मतलब ये है कि ये पाई भी क्या है, Irrational number है, क्योंकि इसके जो डिजिट्स आते हैं, डेसिमल के बाद जो डिजिट्स आते हैं वो हेफाजार्ड वे में बढ़ते जाते हैं। तो हमने ये समझ लिया कि बिल्कुल ही डेसिमल के राइट साइड में यदि ऐसे डिजिट्स मिल जाएं जो हेफाजार्ड वे में या फिर एक प्रोग्रेसिव पैटर्न में बढ़ते जाते हैं तो हम कहते हैं कि वह क्या है, Irrational number है। ओके, ठीक है। तो हमने ये समझ लिया कि ऐसे नंबर्स को बोलेंगे Irrational numbers. तो इसमें और कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, बल्कि हम ये समझ चुके हैं ऐसे मतलब कैसे पता करेंगे ये सारे नंबर्स। तो इस वीडियो में इतना रखते हैं, और यदि कोई भी डाउट है, यदि आपको कोई भी डाउट है इसमें Irrational number के कंसेप्ट में, तो बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। यदि नहीं भी है डाउट तो कमेंट बॉक्स में जरूर कुछ ना कुछ लिखिए। Thank you so much for watching, bye.